नमस्कार, दृष्टि आई.ए.एस के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। तो चलिए कल के रिकैप से आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। कल पहले सवाल के तौर पर आपसे पूछा गया था, मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर है 19 February. दूसरा सवाल, सुत्रा पिक नामक पहल का संबंध किस पशु से है? उत्तर है गाय। तीसरा सवाल, हाल ही में पर्यावरण क्षेत्र में सक्रिय 10 संगठनों ने मिलकर the state of India's birds 2020 report जारी की है। निम्नलिखित में से कौन सा संगठन इसमें शामिल नहीं है? उत्तर है यूनिसेफ। चौथा सवाल, भारतीय परमाणु ऊर्जा आयोग के अनुसंधानकर्ताओं ने हाल ही में मंड्या में लगभग 14,100 टन के लिथियम भंडार की खोज की है। मंड्या नामक जगह भारत के किस राज्य में स्थित है? उत्तर है कर्नाटक। पांचवा सवाल, हालिया दिनों चर्चा में रहे शब्द डेनिस और सियारा क्या हैं? उत्तर है तूफान का नाम। छठा सवाल, फेडरल सर्किट कोर्ट को लीड करने वाले पहले भारतीय अमेरिकी कौन बने हैं? उत्तर है श्री श्रीनिवासन। सातवां सवाल, खबरों में रही कानाक्ले गैलीपोली की लड़ाई का संबंध किससे है? उत्तर है प्रथम विश्व युद्ध। आठवां सवाल, बराक परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थित है? उत्तर है अबू धाबी। नवां सवाल, हाल ही में किसने 27 साल के लंबे अंतराल के बाद एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में सत्तासी किलोग्राम वर्ग में भारत का पहला ग्रीको रोमन स्वर्ण पदक जीता है? उत्तर है सुनील कुमार। और कल के सेशन का अंतिम सवाल था, किसने कंबाला बफेलो रेस में सबसे तेज दौड़कर नया रिकॉर्ड कायम किया है? उत्तर है निशांत शेट्टी। अभ्यास प्रश्न के तौर पर कल हमने आपसे पूछा था, उत्तर भारत का पहला बर्ड रिंगिंग स्टेशन कहाँ स्थापित किया जाएगा? बिहार, उत्तर प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश या फिर उत्तराखंड? उत्तर भारत के पहले बर्ड रिंगिंग स्टेशन को बिहार में स्थापित करने के लिए एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर हस्ताक्षर किए गए हैं। आपको बता दें कि यह बर्ड रिंगिंग स्टेशन बिहार में प्रवासी पक्षियों के अवलोकन, निगरानी और अनुसंधान के लिए समर्पित होगा। इसकी स्थापना के लिए राज्य सरकार और बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के प्रतिनिधियों ने एक एमओयू पर हस्ताक्षर किया है। बिहार सरकार इस परियोजना के लिए पाँच करोड़ रुपए खर्च करेगी। आपको बता दें कि मौजूदा वक्त में देश में तमिलनाडु, राजस्थान और ओडिशा में बर्ड रिंगिंग स्टेशन है। यह हस्ताक्षर C M S COP thirteen यानी conservation of migratory species conference of parties के मौके पर किया गया। गौरतलब है कि C M S COP thirteen का आयोजन गुजरात की राजधानी गांधीनगर में हो रहा है। इसमें 130 देशों के प्रतिनिधि हिस्सा ले रहे हैं।
बिहार में प्रवासी पक्षियों को दरअसल जमुई, बेगूसराय, दरभंगा और वैशाली जिलों में देखा जा सकता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, बिहार। आज के सेशन का पहला सवाल, विश्व सामाजिक न्याय दिवस कब मनाया जाता है? 17 फरवरी, 18 फरवरी, 19 फरवरी या फिर 20 फरवरी? 20 फरवरी को विश्व सामाजिक न्याय दिवस यानी world day of social justice मनाया जाता है। आईएलओ का मानना है कि सामाजिक न्याय दरअसल असमानता से निपटने, गरीबी को कम करने और जलवायु परिवर्तन को दूर करने का एकमात्र तरीका है। इस संबंध में जागरूकता बढ़ाने के लिए आईएलओ ने hashtag my future our planet का उपयोग करते हुए 10 सेकंड का वीडियो रिकॉर्ड करके पोस्ट करने की बात कही है। 2020 के लिए इस दिवस की थीम है closing the inequalities gap to achieve social justice. तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, 20 फरवरी। क्वेश्चन नंबर टू, हाल ही में कौन सा एयरपोर्ट भारत का पहला single use plastic free airport बना है? Jayaprakash Narayan international airport Patna, Indira Gandhi international airport New Delhi, Chhatrapati Shivaji international airport Mumbai या फिर Sardar Vallabh Bhai Patel international airport Ahmedabad. New Delhi का इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट भारत का पहला single use plastic free airport बन गया है। जीएमआर की अगुवाई वाली दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड ने यह जानकारी दी। CII ITC CESD ने डायल को इंदिरा गांधी इंटरनेशनल हवाई अड्डे के संचालन के भीतर सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री उपायों के सफल स्वैच्छिक कार्यान्वयन के लिए प्रमाणित किया है। CII ITC CESD से तात्पर्य है Confederation of Indian Industry ITC Centre for Excellence for Sustainable Development. Delhi airport को सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री बनाने का मकसद प्रधानमंत्री के दृष्टिकोण के अनुरूप 2022 तक भारत में सिंगल यूज प्लास्टिक को खत्म करने की दिशा में योगदान देना है। गौरतलब है कि डायल पर्यावरण को संरक्षित करने की दिशा में प्रतिबद्ध है। सितंबर 2018 में बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन के विश्व पर्यावरण दिवस थीम के बाद दिल्ली हवाई अड्डा 2019 में सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री प्रतिबद्धता वाला पहला भारतीय हवाई अड्डा था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option B, Indira Gandhi international airport, New Delhi. तीसरा सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी airlines in flights broadband service शुरू करने वाली है? Air India, Go Air, Vistara या फिर IndiGo. Vistara airlines March end तक इन फ्लाइट्स ब्रॉडबैंड सर्विस शुरू करने वाली है। इन फ्लाइट्स कनेक्टिविटी सर्विस को ऑफर करने के लिए विस्तारा एयरलाइंस ने टाटा ग्रुप फर्म नेल्को के साथ टाई अप किया है। विस्तारा दरअसल टाटा और सिंगापुर एयरलाइंस के बीच एक संयुक्त उद्यम है। विस्तारा इस कदम के साथ ही उड़ान भरने वालों के लिए इन फ्लाइट ब्रॉडबैंड प्रदान करने वाला पहला घरेलू वाहक भी होगा।
नेल्को ने सेवा शुरू करने के लिए पैनासोनिक एवियोनिक्स कॉरपोरेशन के साथ साझेदारी की है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option C Vistara. Question number four, हाल ही में जारी टाइम्स हायर एजुकेशन रैंकिंग्स में भारत के कितने विश्वविद्यालय टॉप हंड्रेड में शामिल हैं? दस, ग्यारह, बारह या फिर तेरह? टाइम्स हायर एजुकेशन रैंकिंग्स में भारत के ग्यारह विश्वविद्यालय टॉप हंड्रेड में शामिल हैं। इस रैंकिंग का पूरा नाम है Times Higher Education Emerging Economies University Rankings 2020। दूसरी बार है जब 11 भारतीय संस्थानों ने 2015 के बाद से शीर्ष 100 पायदानों पर कब्जा जमाया है। भारत की तुलना में शीर्ष 100 में चीन के अधिक विश्वविद्यालय हैं। चीन के चार विश्वविद्यालय टॉप चार में शामिल हैं। इसमें पहले पायदान पर चीन की सिंघुआ यूनिवर्सिटी है, वहीं इसके बाद चीन की ही पेकिंग यूनिवर्सिटी, जेजियांग यूनिवर्सिटी और University of Science and Technology of China top चार में काबिज रहे। कुल मिलाकर 533 विश्वविद्यालयों की कुल रैंकिंग में छप्पन भारतीय विश्वविद्यालयों ने जगह बनाई है। इसमें आईआईएससी बंगलुरु को सोलहवां पायदान मिला है, जबकि 2019 की रैंकिंग में यह चौदहवें पायदान पर था। वहीं आईआईटी खड़गपुर बत्तीसवें पायदान पर रहा। आईआईटी बॉम्बे चौंतीसवें, आईआईटी दिल्ली अड़तीसवें और आईआईटी रुड़की अंठावनवें पायदान पर रहे। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी ग्यारह। क्वेश्चन नंबर फाइव, बीस फरवरी को निम्नलिखित में से किस राज्य का राज्य स्थापना दिवस मनाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, उपर्युक्त दोनों या फिर गोवा। 20 फरवरी को अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम दोनों का राज्य स्थापना दिवस मनाया जाता है। देश के विकास में इन राज्यों के योगदान की सराहना करते हुए उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्य दिवस पर अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम को बधाई दी। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश को 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। उन्नीस सौ बहत्तर तक इसे पूर्वोत्तर सीमांत एजेंसी के नाम से जाना जाता था। मिजोरम की बात करें तो मिजोरम एक पर्वतीय राज्य है। 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को यह देश का तेईसवां राज्य बना था। उन्नीस सौ बहत्तर में केंद्र शासित राज्य बनने से पहले यह असम का एक जिला था। अठारह सौ इक्यानवे में ब्रिटिश कब्जे में जाने के बाद कुछ वर्षों तक इसका उत्तरी भाग लुशाई पर्वतीय क्षेत्र असम के अधीन रहा, जबकि आधा दक्षिणी हिस्सा बंगाल के अधीन रहा। अठारह सौ अंठानवे में इन दोनों हिस्सों को मिलाकर एक जिला बनाया गया और इसका नाम पड़ा लुशाई हिल्स जिला। भारत सरकार और मिजोरम नेशनल फ्रंट के बीच उन्नीस सौ छियासी में हुए ऐतिहासिक समझौते के बाद 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को इसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। बांग्लादेश और म्यांमार के बीच स्थित होने के कारण भारत के पूर्वोत्तर कोने में मिजोरम सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण हो जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी उपर्युक्त दोनों। क्वेश्चन नंबर सिक्स, कला कुंभ प्रदर्शनी का संबंध किससे है? पेंटिंग्स, रक्षा हथियार, हस्तशिल्प या फिर खाद्य पदार्थ। कला कुंभ प्रदर्शनी का संबंध हस्तशिल्प से है। कला कुंभ दरअसल जीआई शिल्प को बढ़ावा देने के लिए हस्तशिल्प प्रदर्शनी है। भारत के भौगोलिक संकेतक यानी जीआई शिल्प और विरासत को बढ़ावा देने के लिए वस्त्र मंत्रालय office of development commissioner handicrafts के जरिए देश के विभिन्न हिस्सों में कला कुंभ हैंडीक्राफ्ट्स थीमेटिक एग्जीबिशन का आयोजन कर रहा है। इन प्रदर्शनियों को बेंगलुरु, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई जैसे प्रमुख शहरों में आयोजित करने की योजना है। गौरतलब है कि export promotion council for handicrafts यानी EPCH द्वारा प्रायोजित प्रदर्शनियों का शुभारंभ 14 फरवरी 2020 को किया गया था और ये 23 फरवरी 2020 तक बेंगलुरु और मुंबई में निरंतर जारी रहेंगी। इसके अलावा ये प्रदर्शनियां मार्च 2020 में कोलकाता और चेन्नई में भी आयोजित की जाएंगी। आपको बता दें कि जीआई टैग का उपयोग उन हस्तशिल्प पर होता है जो किसी विशेष भौगोलिक क्षेत्र या मूल स्थान जैसे कि कोई शहर, क्षेत्र अथवा देश से जुड़े हुए होते हैं। अगस्त 2019 तक देश भर के 178 जीआई हस्तशिल्प उत्पादों को पंजीकृत कराया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी हस्तशिल्प। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में गोंड रानी कमलापति की 32 फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया? हजारीबाग, भोपाल, कटक या फिर रायपुर? गोंड रानी कमलापति की 32 फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण हाल ही में किया गया है। इस प्रतिमा का अनावरण मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में किया गया। भोपाल के मेयर आलोक शर्मा द्वारा लोअर लेक के किनारे इस मूर्ति को स्थापित किया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी भोपाल। आठवां सवाल, हाल ही में किस स्थान से अर्बन लिजर्ड की नई प्रजाति की खोज की गई है? ईटानगर, पिथौरागढ़, गुवाहाटी या फिर तिरुवनंतपुरम? गुवाहाटी से अर्बन लिजर्ड की नई प्रजाति की खोज की गई है। खोजी गई नई प्रजाति का नाम अर्बन बेंट टोएड गेको है। इसका वैज्ञानिक नाम सिरोटोडैक्टाइलिस अर्बुनस है। आपको बता दें कि अर्बन बेंट टोएड गेको को पहले खासी हिल्स लिजर्ड के समान माना जाता था। छिपकली की यह नई प्रजाति साइरोडोडैक्टाइलिस गुवाहाटिन्सिस से आणविक संरचना, पीठ पर धब्बों एवं रंग से भिन्न है। साइरोडोडैक्टाइलिस गुवाहाटिन्सिस को दरअसल दो साल पहले खोजा गया था। पूर्वोत्तर भारत की सभी बेंट टोएड गेको को एकल प्रजाति माना जाता था। सिर्टोडैक्टाइलिस खासीनेसिस मुख्य तौर पर मेघालय की खासी पहाड़ियों में पाई जाती है। वहीं अर्बन बेंट टोएड गेको खासीनेसिस समूह के अंतर्गत आती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option C Guwahati. Question number nine, हाल ही में किस देश ने राड टू क्रूज मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? चीन, पाकिस्तान, उत्तरी कोरिया या फिर रूस? पाकिस्तान ने राड क्रूज मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। इस क्रूज मिसाइल की रेंज 600 किलोमीटर की है। राड दरअसल अत्याधुनिक तकनीक और नेविगेशन सिस्टम से लैस है, जो उच्च परिशुद्धता के साथ लक्ष्यों को टारगेट करना सुनिश्चित करता है। यह क्रूज मिसाइल हवा से जमीन और समुद्र में रणनीतिक गतिरोध की क्षमता को बढ़ाती है।
तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, पाकिस्तान। आज के सेशन का अंतिम सवाल, AFC women's Asian cup 2022 की मेजबानी किस देश द्वारा की जाएगी? भारत, ब्राजील, अर्जेंटीना या फिर France? AFC women's Asian cup 2022 की मेजबानी भारत करेगा। यहाँ एएफसी से तात्पर्य एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन से है। भारत इस साल के अंत में FIFA women's under 17 world cup की भी मेजबानी करेगा। एएफसी वुमेन्स एशिया कप 2022 में 8 से 12 टीमें चार टीमों की तीन ग्रुप्स में खेलेंगी। इस टूर्नामेंट के अक्टूबर अथवा नवंबर 2022 में होने की संभावना जताई गई है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, भारत। अब नोट कर लेते हैं आज के सेशन का अभ्यास प्रश्न। प्रश्न है, हाल ही में जारी सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स में भारत किस पायदान पर है? सत्तरवें, सतहत्तरवें, एक सौ पंद्रहवें या फिर एक सौ इकतीसवें? इस प्रश्न का सही जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। कल कुछ नए सवाल और इस प्रश्न के सही जवाब के साथ हम आपके साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।